What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover family. आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं एक शानदार डे के साथ में, जो कि खासकर किताबों से ही रिलेटेड बात यहाँ पर की जा रही है। World book and copyright day. देखिए, अलग-अलग इंसानों के द्वारा अलग-अलग किताबें लिखी जाती हैं अपने एक्सपीरियंस से रिलेटेड या उनकी नॉलेज से रिलेटेड। उसी के साथ में अगर कोई उनका जो डेटा चोरी करता है उससे रिलेटेड यहाँ पर कॉपीराइट भी होते हैं, यानी कि इंसान जो है अपना इनोवेशन जो भी उसने टाइम इन्वेस्ट किया है ताकि उसके लिए उसको उसको रिटर्न मिल सके, इसीलिए यहाँ पर कॉपीराइट होता है। तो हर एक किताब या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जो मार्केट में निकल कर आता है, इंसान के द्वारा मेहनत की गई है, तो उसी से रिलेटेड बात की जा रही है कि वर्ल्ड बुक और कॉपीराइट डे दोनों के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए यहाँ पर ये डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 23 अप्रैल को। वर्ल्ड बुक जो डे है यहाँ पर इसको world book and copyright day के नाम से भी जाना जाता है और इंटरनेशनल डे ऑफ बुक्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाता है? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ये एक एवरग्रीन टाइप का क्वेश्चन है, पास्ट में पूछा जा चुका है। United Nation Educational Scientific and Culture Organisation, जिसको आप लोग यूनेस्को बोलते हैं, उसके द्वारा यहाँ पर ये जो दिन है ये सेलिब्रेट किया जाता है, खासकर प्रमोट करने के लिए कि रीडिंग स्किल लोगों की और इसी के साथ पब्लिशिंग और कॉपीराइट जो ये चीजें हैं लोग इनके बारे में समझ भी सकें और इसको जानकर अपना करियर भी अगर कोई बनाना चाहते हैं या ऐसा भी कुछ चीज होती है उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाती है। वर्ल्ड बुक डे जो है जो फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था 23 अप्रैल 1995 में सेलिब्रेट किया गया था और रिकॉग्नाइज किया गया था इसको कि ऐसा भी कोई डे हम लोगों को सेलिब्रेट करना है। इसी के तरीके का जो डे यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे यूनाइटेड किंगडम के अंदर और आयरलैंड के अंदर ये मार्च में ऑब्जर्व किया जाता है। और इसी के साथ में अगर बात करें इस बार की थीम तो ये काफी इंटरेस्टिंग यहाँ पर इनके द्वारा बना दी गई है। बोला गया है books bridging the health information gap for all, यानी कि किताबों के थ्रू जो हेल्थ इंफॉर्मेशन है वो लोगों तक पहुंचाई जा रही है और जो गैप था एक कि लोग नहीं जानते थे कि हेल्थ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, वो आज की डेट में उसको अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट थीम बोल सकते हैं, यानी कि किताबों को हेल्थ से कनेक्ट कर दिया, इससे अच्छी बात और क्या होगी। तो इंटरेस्टिंग थीम है, क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा। आइए चलते हैं अपने अगले सेशन की ओर। यहाँ पर आप लोगों के सामने एक क्विज है जो कि आप लोग अटेम्प्ट करना है, इसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर इसका आंसर बताया जाएगा। ये आप लोग रिवीजन क्विज भी बोल सकते हैं। सबसे पहले बात की जा रही है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, इसके द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज की जाती है जिसको वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स हम लोग बोलते हैं। अगर ऑल ओवर वर्ल्ड में हम लोग बात करें तो ये प्रेस की जो फ्रीडम है वो कहीं ना कहीं डिक्रीज हुई है और इसी के साथ में इंडिया की जो रैंक है वो भी पहले के कंपेयर में यहाँ पर डाउन हुई है। तो हमारी रैंक क्या रही है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 में, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। नेक्स्ट जो बात की जा रही है हांगकांग की जो इक्विटी मार्केट है उसने यहाँ पर अभी एक कंट्री की इक्विटी की मार्केट को रिप्लेस करके थर्ड नंबर पर आ गई है। टॉप दो हैं यूएसए और चाइना और तीसरे नंबर पर आ गई है हांगकांग। तो किसको रिप्लेस किया गया है इसकी इस मार्केट के द्वारा, ये बताना है आप लोगों को। नासा की एक फीमेल एस्ट्रोनॉट जिनका नाम आप लोगों को बताना है, यहाँ पर रिसेंटली उनकी डेथ हुई है। फर्स्ट फीमेल थी जो एस्ट्रोनॉट टेस्टिंग के लिए पास हुई थी, इस पर्सनैलिटी का नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। और ये नासा यानी कि यूएसए की जो स्पेस ओन एजेंसी है इसके बारे में बात की जा रही है। हमारी कंट्री की जो स्टेट ओन कैरियर है इसके द्वारा अभी हायर किया गया है 150 cabin crew member Jet Airways के। तो कौन सी है ये कंपनी जिसके द्वारा हायर किया गया है इंटरनेशनल रूट पर खासकर ये काम करते हैं।
अगर बात करें यहाँ पर यूएन के मिशन के बारे में, 150 इंडियन जो पीस कीपर फोर्सेस जो हमारी कंट्री के काम करते हैं अलग अलग कंट्री में, तो यहाँ पर बात की जा रही है इस पर्टिकुलर कंट्री में जो यूएन के मिशन है, हमारी कंट्री का जो स्टाफ है उसने जो भी अपना डेडिकेशन दिखाया, सेक्रीफाइस किया अपनी लाइफ, उसके लिए इनको अवार्ड दिया गया है। तो ये कहाँ किस कंट्री के लिए हमको दिया गया है अवार्ड। आगे बात की जा रही है प्रोजेक्ट कनम्मा के बारे में, ये एक इनिशिएटिव है किसके द्वारा, रोटेटरी क्लब ऑफ किस एरिया का है ये, जो कि free biodegradable sanitary napkin provide कराने का काम करता है। 2018 अगस्त में इसको स्टार्ट किया गया था। तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। कंपनी का नाम बताना है यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन में, जिसको अभी रिसेंटली ये है A I M A managing India award 2019 जो outstanding PSU of the year का अवार्ड दिया गया, यानी कि सबसे शानदार तरीके से परफॉर्मेंस दी गई जितने भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग हमारी कंट्री में उन सब में इस पीएसयू के द्वारा। तो इसका नाम आप लोगों को बताना है। अभी मैं आप लोगों को आंसर बताऊंगा, क्वेश्चन मैच कीजिएगा क्या सही है क्या गलत है, और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिखना मत भूलिएगा। देखते हैं क्या क्या बात की जा रही है। सबसे पहले हमारी जो रैंक है ये यहाँ पर अभी जो डाउन हो गई है, 140 पहुंच गई है, पहले 138 हुआ करती थी। ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी जर्नलिस्ट अब की बार हमारी कंट्री में 2018 गया है, उसमें लगभग 6 के करीब बोला गया कि जर्नलिस्ट की जान गई है। तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और खासकर जिस तरीके से कंट्री में जहां पर जर्नलिस्ट जो है वो फ्रीली काम नहीं कर पाते हैं, वो कंट्री की डेमोक्रेसी ढंग से परफॉर्म नहीं कर पाती है, क्योंकि जर्नलिज्म का काम ये होता है लोगों को अवेयर कराना, और लोग अवेयर नहीं रहेंगे तो एक तरीके से इन्फॉर्म्ड चॉइस उनके पास में नहीं होगी। तो इसीलिए यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है। जापान को रिप्लेस करके हांगकांग यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ गया है, पहले नंबर पर यूएसए, दूसरे पे चाइना और तीसरे पे हो गया है हांगकांग और चौथे पे है अब जापान। इसी के साथ में जो बात की जा रही है फर्स्ट एस्ट्रोनॉट जो नासा की है उनका नाम पूछा गया था, जिनका नाम है जेरी कॉब। इनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है, तो इनके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। पूछ लिया जाता है कि पर्टिकुलर पर्सनैलिटी किस फील्ड से रिलेटेड है, तो ये आप लोगों को आइडिया होना चाहिए। स्टेट ओन्ड एयर इंडिया के द्वारा 150 जो यहाँ पर कैबिन क्रू मेंबर अभी यहाँ पर जिनको जॉब दी गई है जेट एयरवेज के, जो कि एक डूबने की कगार पर खड़ी है। एक न्यूज भी इससे रिलेटेड आज फिर उसके बारे में हल्का सा हम लोग नजर डालेंगे। United mission in South Sudan, जिसके द्वारा 150 इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को हमारी कंट्री को मेडल दिए गए हैं, और ये जो सूडान में, खासकर सूडान में भी, साउथ सूडान में जो काम किया जा रहा है, तो उसके लिए यहाँ पर इनको ऑनर दिया गया है। प्रोजेक्ट कनम्मा, ये तमिलनाडु में बात की जा रही है, जो बायोडिग्रेडेबल सैनिटरी नैपकिन प्रोवाइड कराने का बात करते हैं, तो उसी से रिलेटेड ये फ्री ये सर्विस प्रोवाइड कराई जा रही है ताकि देखिए महिलाओं को भी फायदा हो सके और इन्वायरमेंट को भी नुकसान न पहुंचे। तो इस तरीके से ये है मद्रास, नॉर्थ मद्रास के अंदर, यानी कि तमिलनाडु के अंदर। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन को यहाँ पर पीएसयू ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है, जो कि आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा गया था, इसके बारे में भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं अगले सेक्शन की ओर। नेक्स्ट सेक्शन जो है हमारा यह है इंपॉर्टेंट शॉर्ट न्यूज, यानी कि छोटी छोटी मगर मोटी बातें।
सबसे पहली जो न्यूज़ है यहाँ पर, ये सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा अभी रिसेंटली फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराने की बात की गई है सूडान को। सूडान में भी आप लोगों को पता है प्रेसिडेंट को उखाड़ कर फेंका गया क्योंकि काफी लंबे समय तक वो रूल कर रहा था और कोई भी ढंग से स्टेप नहीं उठा रहा था कि ताकि यहाँ पर अच्छी चीजें हो सके, यानी कि इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंप्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, सोसाइटी के डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी काम उसके द्वारा ढंग से नहीं किया जा रहा था। तो यह है सूडान जो कि आप लोग को अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को मिलता है। सऊदी अरेबिया और यूएई के द्वारा तीन बिलियन यहाँ पर रुपये देने की बात की गई है, जो कि लगभग यहाँ पर जो डिपॉजिट किए जाएंगे साउथ सूडान के जो सेंट्रल बैंक है, और उसी के साथ में यहाँ पर और तरीके से भी काम किया जाएगा ताकि जैसे कि फूड हो गया, मेडिसिन हो गया, फ्यूल वगैरह हो गया, ये सब चीजें अवेलेबल कंट्री में कराई जा सके और सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सके, जो कि आज की डेट में काफी डामाडोल हो चुकी है। आगे बात करते हैं, ये बात की जा रही है इंडोनेशिया के बारे में। इंडोनेशिया में यहाँ पर एक वोल्केनो है, या फिर आप लोग हिंदी में बोले ज्वालामुखी, ये फटा और ये पहले जो लास्ट टाइम फटा था 1963 में फटा था और लगभग 1100 लोगों की जान गई थी। अभी फिर से काफी खतरनाक सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इसका नाम है यहाँ पर माउंट अगुंग, जो कि यहाँ पर बाली के अंदर इंडोनेशिया के अंदर देखने को मिलता है। अगर लोकेशन आप लोग यहाँ पर इंडोनेशिया की देखेंगे तो ये आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये काफी खतरनाक सिचुएशन क्रिएट कर देता है। तो डायरेक्ट पूछा जा सकता है माउंट अगुंग वोल्केनो कहाँ पर है, तो ये बाली के अंदर है, इंडोनेशिया के अंदर है। लास्ट टाइम कब फटा था, तो दो ये लास्ट टाइम उन्नीस सौ तिरसठ में फटा था और यहाँ पर लगभग ग्यारह सौ के करीब लोगों की जान गई थी। अभी काफी लंबी डिस्टेंस तक यहाँ पर ये फैला हुआ पाया जा रहा है, जो कि इसके अंदर से जो लावा वगैरह ये सब चीजें जो निकलती हैं ये काफी खतरनाक सिचुएशन क्रिएट कर देती हैं। आप लोगों ने ज्योग्राफी में पढ़ा भी होगा, कंप्लीट टॉपिक है यहाँ पर वोल्केनो के बारे में। नेक्स्ट यहाँ पर जो पॉइंट है ये है जेट एयरवेज के बारे में। जेट एयरवेज की खस्ता हालत हो चुकी है, यहाँ पर उसको सपोर्ट करने से बैंक ने मना कर दिया, वो गया वो गया कोर्ट के अंदर, कोर्ट ने भी यहाँ पर बोला कि उसको कोई सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, तो वो बिल्कुल बंद होने की कगार पर है। इसी के चलते यहाँ पर non executive and non independent director यहाँ पर थे ये, जिनका नाम था नजीम जैद। ये हमारी कंट्री के चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी रह चुके हैं। इन्होंने रेजिग्नेशन अपनी पोस्ट से दे दिया है। बोला गया कि पर्सनल रीजन की वजह से यहाँ पर रेजिग्नेशन दे दिया गया है। तो ये भी काफी न्यूज में है इसी रीजन की वजह से। और इसी के चलते आप लोगों को बताया कि आज की डेट में ये कंट्रोल में है बैंक के, कैसा वो अपना यहाँ से पैसा निकाले, इसको बेचकर या जो भी कंडीशन यहाँ पर निकाली जाए। कोई भी यहाँ पर सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि सिचुएशन ऐसी हालत में पहुंच चुकी है कि सपोर्ट कर कर भी नहीं बचाया जाएगा, ये आप लोग बोल सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है यूएसए के प्रेसिडेंट के बारे में। यूएसए के प्रेसिडेंट आप लोगों को पता है Twitter पर काफी एक्टिव रहते हैं, तो इनके द्वारा जब भी कोई सिचुएशन नई कंडीशन बनती है ये Twitter पर जाते हैं और खोल के ट्वीट कर देते हैं बिना सोचे समझे कि क्या होने वाला है। अभी ऐसा काम इनके द्वारा किया गया। गेम ऑफ थ्रोन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, एक काफी इंटरेस्टिंग सीरीज है ये। तो यहाँ पर इनके द्वारा अभी एक रिपोर्ट आई, तो उसको ध्यान में रखते हुए इनके द्वारा क्या किया गया, उसका अपना पिक्चर लगाकर यहाँ पर एक तरीके से जो अपोजिशन है और एक तरीके से अपने आप को उन्हें कहता है कि हाँ बस पीछे छूट गया। अभी एक रिपोर्ट आई थी जिसके द्वारा यहाँ पर इनको इनके द्वारा यहाँ पर ये बोला गया कि अब है ये जो मुझे बार बार मेरे ऊपर आरोप लगा रहे थे तो उसमें कोई कंक्लूजन नहीं निकला है। तो बोले ना तो कोई ऑब्स्ट्रक्शन है अब, ना ही कोई कंक्लूजन निकला है। अब आज की डेट में जो हेटर्स हैं और जो डेमोक्रेट्स हैं वही पीछे छुट गए हैं और वो चुप हैं। तो यहाँ पर जो सीरीज के जो यहाँ पर जो सीरीज है यहाँ पर ये एचबीओ के द्वारा तैयार की जाती है, जो नेटवर्क है ये। तो इन्होंने बोला है कि प्लीज हमारी सीरीज को आप लोग पॉलिटिकली मोटिवेटेड ऐसे कमेंट करने के लिए यूज न करें। यानी कहने का मतलब यह डोनाल्ड ट्रंप को बोला गया है कि हमारे जो ये इस तरीके से जो फोटो यूज किया आप लोगों ने, इसको पॉलिटिसाइज न करें तो ज्यादा बेहतर होगा। तो ये यहाँ पर इनके द्वारा बोला गया है। चलिए जो भी है इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है यूक्रेन के बारे में। अभी यहाँ पर इलेक्शन हुए थे और नए प्रेसिडेंट यहाँ पर जो चुनकर आ रहे हैं वो है वोलोडिमिर जेलेंस्की। ये यहाँ पर एक कॉमेडियन पॉलिटिशियन है जो कि अभी यहाँ पर काफी अच्छे तरीके से ये पिक्चर में आए और काफी शानदार तरीके से इनकी यहाँ पर विक्ट्री देखने को मिली। लोकेशन एक बार आप लोग देख लीजिए कि कहां पर है यूक्रेन, ताकि आप लोग एक बार कनेक्ट कर सकें। यहाँ पर देखिए ये हो गया यूक्रेन, काफी न्यूज में यहाँ पर रहता है ये कई सारे रीजन की वजह से। और अभी यहाँ पर इलेक्शन हुए तो यहाँ पर आप लोग देखिए एक मिनट, ये हो गया हमारा प्यारा भारत। यहाँ से अगर आप लोग इधर आएंगे तो ये आप लोग को लोकेशन देखने को मिलेगी यूक्रेन की, ये आप लोग एग्जैक्ट देख सकते हैं। ये यहाँ पर रसिया और यूक्रेन के जो रिलेशन है उसकी वजह से ये काफी यूज में न्यूज में रहते हैं, खासकर जो क्रीमिया वाला रीजन है ब्लैक सी में यहाँ पर ये इसकी वजह से, तो इसकी वजह से काफी न्यूज में था। हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। काफी अच्छे आंसर दिए गए आप लोगों के द्वारा, तो इसी तरीके से पार्टिसिपेट आप लोग करते रहना है। अंजलि त्रिवेदी का यहाँ पर आज नाम है, कल को आपका भी हो सकता है, अच्छे से पार्टिसिपेट कीजिए। बहुत डिटेल में कई सारे बच्चों के द्वारा अच्छे आंसर दिए जा रहे हैं। देखिए एक बार आंसर आप लोग लिख लेते हैं ना तो लंबे समय तक आप लोगों को याद रहते हैं, तो इसी तरीके से पार्टिसिपेट करते रहना है। खूनी बैसाखी जी यहाँ पर ये नानक सिंह जी के द्वारा लिखी गई थी, जो कि अभी यहाँ पर ट्रांसलेट की गई थी इंग्लिश में। किसके द्वारा की गई थी, चलिए उसका भी रिविजन कर लीजिए जाकर एक बार। नेक्स्ट यहाँ पर टाटा कंसल्टेंसी की बात की थी, तो टाटा कंसल्टेंसी हमारी कंट्री में जो टॉप आईटी कंपनी है उसमें फर्स्ट पोजीशन पर है, दूसरे नंबर पर इन्फोसिस और तीसरे नंबर पर है विप्रो। ये एक हमारी कंट्री की Indian multinational information technology service provide कराने वाली कंपनी है, जो कि 1968 में टाटा सन्स और टाटा सन्स और यहाँ पर एफसी कोहली के द्वारा ये फाइंड की गई थी। हेडक्वार्टर इसका आप लोगों को मुंबई में नजर आएगा 1968। इसी के साथ में जो नटराजन है वो चेयरमैन है और जो राजेश है यहाँ पर गोपीनाथ, ये इसके आज की डेट में एमडी और सीईओ हैं। बात करें अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लाइन की तो उसको बोलते हैं रेड क्लिफ, जो कि यहाँ पर खींची गई थी सर सी जे रेड क्लिफ के द्वारा 15 अगस्त 1947 में। ये काफी डिस्प्यूटेड लाइन है आज की डेट में भी आप लोगों को पता है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की बात करते हैं यहाँ पर, ये जो है एक state own oil company, gas company है हमारी कंट्री में। 1959 में इसको बनाया गया था। हेडक्वार्टर मुंबई में, चेयरमैन यहाँ पर संजीव सिंह है। तो ये क्वेश्चन के आंसर शानदार तरीके से आप लोगों के द्वारा दिए गए हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे बात की जा रही है यहाँ पर नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज के बारे में। कौन सी है पहली न्यूज डिटेल में जानते हैं। पहली न्यूज जो बात की जा रही है, ये बात की जा रही है यूएई के बारे में, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा यहाँ पर एक नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्ट्रेटजी बनाई गई है, जो कि बोला गया है यूएई स्ट्रेटजी थर्टी की, थर्टी फर्स्ट, तो थर्टी वन की यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके तहत यहाँ पर जो ये काम करने वाले हैं कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है, जब जो टेक्नोलॉजी होती है वो इंसानों की तरीके से काम करने लगती है, अपने आप को खुद ही रिपेयर करने लगे, इस तरह की सिचुएशन अगर यहाँ पर होने लगे तो ये बोला जा रहा है कि जो एम है यहाँ पर यूएई को ग्लोबल लीडर की फील्ड में लाने की बात की जा रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में, ताकि ये एक तरीके से कंट्री की डेवलपमेंट में तो फायदा पहुंचाएगा, इंप्लीमेंट जनरेट करेगा ही करेगा, एक तरीके से ग्लोबल वर्ल्ड को लीड भी करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में। और ये जो अनाउंस किया गया यहाँ पर जो इनके वाइस प्रेसिडेंट है उनके द्वारा ये अनाउंस किया गया है शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मकतूम, तो ये इनका नाम है, काफी लंबा, रट लीजिए, दो तीन साल में याद हो ही जाएगा। <laughs> तो ये बात की जा रही है। तो एट टोटल ऑब्जेक्टिव है यहाँ पर, जो कि जो इनिशिएटिव है वो अलग अलग तरीके से कैसे कैसे इनके द्वारा काम करना है, एजुकेट कैसे करना है, गवर्नमेंट सर्विसेज या कम्युनिटी सबको साथ में लेकर कैसे काम करना है, किस तरीके से आगे फील्ड में एक पूरी स्ट्रेटजी यहाँ पर बनाई गई है। तो ये दो हज़ार इकतीस तक का यहाँ पर इनका टारगेट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में अपनी कंट्री को परिपूर्ण बनाना। तो ये बात की जा रही है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में। नेक्स्ट बात की जाती है यहाँ पर अवार्ड और ऑनर के बारे में। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये बात की जा रही है नेक्स्ट बिलियन ये एडटेक प्राइस 2019 के बारे में। ये हमारी कंट्री का दोस्त एजुकेशन नाम से जो यहाँ पर स्टार्टअप है उसको $25,000 का ये टेक प्राइज अभी दिया गया है। तो ये इसी के साथ में तंजानिया और इजिप्ट के भी दो विनर है जिनको यहाँ पर भी ये मिला है। नेक्स्ट बिलियनर एडटेक जो प्राइस है 2019 ये जो रन किया जाता है यूके बेस्ड वर्क के फाउंडेशन के द्वारा यहाँ पर ये रिस्टार्ट किया गया था, ताकि जो एजुकेशन के फील्ड में खासकर जो लो और इमर्जिंग कंट्री है उनको यहाँ पर अगर कोई अच्छा एक कोई ऐसा स्टार्ट किया जाता है जो कि ज्यादा लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डाला है सोसाइटी के ऊपर, तो उसको ध्यान में रखते हुए उसको और ज्यादा प्रमोट किया जा सके। दोस्त जो है यहाँ पर जो दोस्त एजुकेशन है इसके द्वारा यहाँ पर बात की गई किस तरीके से इंपावर करना है खासकर पेरेंट्स को, ताकि वो बच्चों को अर्ली एज में ही यहाँ पर शॉर्ट फिल्म या फिर फ्रेंडली ऑडियो इस तरह के कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड कराकर उनको बच्चों को एक अच्छे लेवल पर, पर एक अच्छे लेवल पर एजुकेट कर सकें। तो इस तरीके से ये अर्ली चाइल्ड जो अर्ली जो चाइल्ड की एजुकेशन होती है उसको प्रमोट करता है और वो एक तरीके से बेस भी माना जाता है, एक तरीके से बैकबोन आप लोग बोल सकते हैं जिसके द्वारा क्रिएट किया गया। इसके लिए यहाँ पर इसको ये प्राइज दिया गया है। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर डिफेंस के बारे में। तो जो डिफेंस की न्यूज है ये बात की जा रही है नेवल कमांडर कॉन्फ्रेंस 2019। क्वेश्चन बनता है कहां पर हुई अभी, ये न्यू दिल्ली में देखने को मिली। फोकस क्या रहता है? फोकस ये रहता है किस तरीके से जो नेवल सर्विस है उसको और भी ज्यादा स्ट्रेंथन हम लोग कर सकते हैं, यानी कि क्या क्या इनके द्वारा ऑपरेशन चलाए जाते हैं, क्या क्या लॉजिस्टिक, क्या टाइम, क्या किस तरीके से ट्रेनिंग करनी है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी कैसे होनी है। तो ये एक पूरा डेटा तैयार किया जाता है, एक पूरी स्ट्रेटजी बनाई जाती है आने वाले टाइम में किस तरीके से सिचुएशन को हैंडल कर कर चलना है। पुलवामा अटैक आप लोगों को देखने को मिला, ऐसी ही कई सारी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है हमारी कंट्री में। तो किस तरीके से यहाँ पर अगर कोई सिचुएशन ऐसी बनती है तो हम लोग चीजों को हैंडल कर सकते हैं, ये सिचुएशन देखने को मिलती है। क्योंकि देखिए अगर इंडियन एयरफोर्स, नेवी और आर्मी मिलकर अगर काम करे एक सिंक्रोनस वे में जब जरूरत पड़े तो वही सबसे अच्छी स्ट्रेंथ होगी किसी पर्टिकुलर कंट्री की। तो अलग अलग फील्ड में अलग अलग काम करें और फिर जब जरूरत पड़े तो मिलकर काम करें, तो उसी को यहाँ पर एक तरीके से चेक करने की भी कोशिश की जाती है कि किस तरीके से सिचुएशन को अगर कोई चैलेंज आता है मैरीटाइम डोमेन में उसको कैसे हैंडल करना है।
बैंकिंग और इकोनॉमी की बात करते हैं तो ये काफी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अमेजन से रिलेटेड है। आप लोगों को पता है काफी बड़ी कंपनी हमारी कंट्री में काफी लार्ज स्केल की मार्केट कैप्चर की हुई है इसके द्वारा, पर लेकिन चाइना में इसने हाथ खड़े कर दिए हैं। चाइना में जो लोकल ई कॉमर्स कंपनी है खासकर अलीबाबा और जेडी डॉट कॉम, ये काफी लार्ज स्केल पर काम करती है। इनके चलते जो अमेजन है वो वहां पर अपना जो ट्रेड है वो वहां पर स्टेब्लिश नहीं कर पाया, इसलिए वहां पर ये अपना जो ऑपरेशन है ऑनलाइन रिटेल का वो बंद करने की बात कर रहा है। अमेजन का अगर आप लोग देखेंगे A M A Z O N, इसका मतलब है ए से लेके जेड तक एवरीथिंग जो भी आप लोगों को चाहिए वो सब कुछ हम लोग प्रोवाइड कराएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर ये काम करती है। पर लेकिन आज की डेट में जो अगर देखें चाइना के अंदर तो अलीबाबा का काफी नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये कंपनी है किसकी, चलिए जाकर इनके बारे में पढ़िए, कल फिर बताऊंगा। अलीबाबा जो कंपनी है यहाँ पर इसके बारे में पढ़िएगा, और जो फाउंड की गई थी ये कब की गई थी। आज की डेट में वर्ल्ड की टॉप मोस्ट कंपनी में इसकी जगह बन चुकी है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग को इसके बारे में पता होना चाहिए। और काफी इंस्पिरेशन पर्सनैलिटी है, आप लोगों को इंस्पायर करेंगी जिनके द्वारा यहाँ पर ये कंपनी बनाई गई थी। अगर बात करें अमेजन की तो ये यूएसए की कंपनी है। चाइना में 2004 में इसके द्वारा एंट्री की गई थी। अगर बात करें बुक ऑनलाइन जो रीडिंग की होती है, आप लोगों ने पढ़ा होगा किंडल से जो थ्रू पढ़ा जाता है यहाँ पर ऐप के थ्रू, तो ये काफी बड़ी मार्केट इसकी हो चुकी है, लगभग 75 मिलियन की। इसी के साथ में और कुछ ऑपरेशन है यहाँ पर, जैसे अमेजन वेब सीरीज या इसके अलावा जो ई बुक है, ये सारी चीजें ये अभी यहाँ पर कंटिन्यू रखेगा। बाकी और दूसरा जो फील्ड है, खासकर अगर कुछ बेचना है मार्केट में, जो प्रोडक्ट वगैरह जो डे बाय डे के यूज के सामान, वो सबसे यहाँ पर ये अपना हाथ खींच रहे हैं, यानी कि वहां से अपना टाइम यहाँ पर अब ये उसको छोड़ रहे हैं। तो यूएस बेस्ड रिटेलर है, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, और इंडिया में काफी बड़ा इसका मार्केट है। नेक्स्ट बात करते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में। तो आज की जो साइंस है टेक की न्यूज है, यहाँ पर ये बात की जा रही है यूनिवर्स के फर्स्ट मॉलिक्यूल इन स्पेस। तो यूनिवर्स में जो फर्स्ट मॉलिक्यूल है वो स्पेस में काफी एंशिएंट है। यहाँ पर लगभग जो इसका टाइम पीरियड बोला जा रहा है वो 14 बिलियन ईयर, 14 यानी कि 14 बिलियन ईयर, जो कि काफी पुराना आप लोग बोल सकते हैं। नाम है helium hydride ion H E H plus. तो ये जो आयन है फर्स्ट टाइम ये काफी लंबे समय बाद लगभग 14 बिलियन ईयर पहले यहाँ पर ये मिला था, और जिसके बारे में फिलहाल अभी इसको साइंटिस्ट के द्वारा डिटेक्ट किया गया है। तो देखिए अगर कोई पास्ट में ऐसी थ्योरी होती है जिसके बारे में आप लोगों को पता चलता है तो कहीं ना कहीं हमारा जो यूनिवर्स है कैसे फॉर्म हुआ है उसकी इंफॉर्मेशन पता लगाने की कोशिश की जाती है। बिग बैंग थ्योरी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिसके थ्रू ये माना जाता है कि जो हमारा जो हमारा एक तरीके से जो यूनिवर्स है वो जो एक तरीके से बना था और आज के डेट में भी एक्सपेंड करता हुआ जा रहा है। तो एक गोला था उसे टूट के ये बना और आज के डेट में एक्सपेंड करता हुआ जा रहा था, करता हुआ जा रहा है। तो उस तरीके से यहाँ पर एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है अगर कोई ऐसी रिसर्च स्टडी के बारे में आप लोगों को पता चलता है। तो जो बात की जा रही है helium hydride ion H E H plus के बारे में, तो ये अभी जो स्टडीज के बारे में की गई है, जो इसके बारे में पता किया गया है, तो इससे आने वाले टाइम में और भी कई सारी सिचुएशन के बारे में हम लोग अंडरस्टैंड कर पाएंगे। और बना कैसे अगर इसके बारे में बात की जाए तो आप लोग देखते हैं आयनाइज जो हाइड्रोजन है और इसके साथ में जो न्यूट्रल हीलियम है उसको मिलाकर यहाँ पर ये रिएक्ट कर कर ये एच ई एच प्लस यहाँ पर बन गया, जिसको हीलियम हाइड्राइड आयन के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। तो ये अभी आप लोगों को देखने को मिला, तो हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। और अभी ब्लैक होल की पिक्चर भी सामने निकल कर आई। अच्छा, कौन सी टेलीस्कोप मेन थी जो काफी न्यूज में थी जिसके द्वारा यहाँ पर ये पिक्चर क्रिएट की गई, उसका नाम जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आप लोग आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं स्पोर्ट के बारे में। तो जो स्पोर्ट से न्यूज निकल कर आ रही है, ये direct point to point question आप लोगों से पूछे जाते हैं। बात आ जाएगी संतोष ट्रॉफी किससे रिलेटेड है, तो संतोष ट्रॉफी यहाँ पर रिलेटेड है फुटबॉल से। पहला तो क्वेश्चन ये आप लोगों को बड़े फ्रीक्वेंटली पूछ लिया जाता है, कई बार एक ट्रॉफी का नाम दे देंगे और पूछ लेंगे किससे रिलेटेड है। अभी जो संतोष ट्रॉफी यहाँ पर जीती गई है ये सर्विसेज के द्वारा जीती गई है और पंजाब को हराया गया है वन नील से इनके द्वारा फाइनल में, और फाइनल यहाँ पर लुधियाना में आप लोगों को देखने को मिला। बाकी ये इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर किसने किसको पास्ट में कौन कौन हरा रहा था। अभी फिलहाल जो इंपॉर्टेंट है इसके बारे में ये है जो फाउंड किया गया था इसको, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। ये 1941 में इसको फाउंड किया गया था। और यहाँ पर अगर बात करेंगे, ये यहाँ पर अगर इसके बारे में बात की जाए तो टोटल 31 टीम आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है ना। सॉल्ट लेक स्टेडियम, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, कई बार कई सारे स्टेडियम का नाम पूछ लिया जाता है जो कि वेस्ट बंगाल के अंदर है, ठीक है। इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखते हैं। मोस्ट सक्सेसफुल जो टीम है वो वेस्ट बंगाल की 32 टाइटल यहाँ पर बोले जा रहे हैं, ओके। तो ये आइडिया आप लोग जरूर रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आइए बात करते हैं पर्सन इन न्यूज के बारे में। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में बात की जा रही है। पर्सनैलिटी का नाम है यहाँ पर जो कि अभी फ्लाइट पर जाने वाली है और लॉन्गेस्ट स्पेस में सर्व करने वाली है 328 डेज के लिए। नासा की एस्ट्रोनॉट है, नाम है कृष्णा कोच। तो इसका नाम आप लोग याद रखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्यूचर में बन सकता है। अब तक का जो रिकॉर्ड था वो 288 यानी कि 288 दिनों का था, जो कि 2016 में ये पैगी विटसन के द्वारा बनाया गया था। अगर मेल की बात करें तो सबसे लंबे समय तक यहाँ पर रहने वाले हैं यह स्कॉट कैले, जो कि 340 दिनों तक रह चुके हैं 2015-16 में। अब यहाँ पर 328 दिन तक रहने का सबसे लॉन्गेस्ट सर्व करने वाली महिला का खिताब यहाँ पर इनके नाम हो जाएगा। 14 मार्च को ये जा चुकी हैं और फरवरी 2020 में ये वहां से वापस आएंगी। तो इसके बारे में याद रखते हैं, ये नासा का मिशन है, ओके। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं एक नेशनल पार्क के बारे में। नेशनल पार्क जो है यहाँ पर ये है Narora valley national park. Narora valley national park जो ये वेस्ट बंगाल का नेशनल पार्क है, इसको स्टेब्लिश किया गया था 1988 में। रिचेस्ट बायोलॉजिकल जोन भी यहाँ पर इसको माना जाता है और एक तरीके से जो यहाँ पर रेड पांडा है ये काफी फ्रिक्वेंटली देखा जाता है और लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर। लैंड ऑफ द यहाँ पर ये एलिगेंट रेड पांडा के नाम से भी इसको बोला जाता है, यानी कि रेड पांडा काफी यहाँ पर देखने को मिलता है। आज का जो आप लोगों का पॉलिटिकल रिवीजन है ये है स्टेट वर्सेज यूनियन टेरिटरी, क्या क्या डिफरेंस पावर की बात की जा रही है, जाकर देखिएगा। जो मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था ये है सात यूनियन टेरिटरी है हमारी कंट्री में, तो इन सात यूनियन टेरिटरी को कौन से जुडिशरी के एरिया में लाया जाता है ये आप लोगों को बताना है, यानी कि कौन सी यूनियन टेरिटरी किस के जुडिक्शन के अंदर आती है, ये है आप लोगों को क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोगों को देना है, ओके। आइए देखते हैं एक बार क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया। इसके बाद में आप लोगों का क्विज होगा जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करना है और खैर फिर डिटेल में उसका आंसर आप लोगों को बताया जाएगा। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट डे के बारे में जाना, इसकी थीम भी हम लोगों ने देखी। नेक्स्ट आप लोगों के सामने क्विज था और उसका आंसर भी आप लोगों को दिया गया।
इसी के साथ में सऊदी अरेबिया और यूएई के बारे में जाना, कैसे वो हेल्प कर रही है साउथ अफ्रीका कंट्री में सूडान की। अगर बात करें यहाँ पर एक वोल्केनो के बारे में जाना इंडोनेशिया के अंदर। नेक्स्ट हम लोगों ने जेट एयरवेज की खस्ता हालत समझ ही ली है। अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है उनकी उल्टी सीधी हरकतें समझी हम लोगों ने, क्या वो कर रहे हैं। यूक्रेन के नए प्रेसिडेंट चुनकर आए उनके बारे में जाना। क्वेश्चन के आंसर शानदार तरीके से आप लोगों के द्वारा दिए गए। नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्ट्रेटजी के बारे में हम लोगों ने समझा जो कि यूएई की है। नेक्स्ट बिलियन एड्यूटेक प्राइज 2019 के बारे में हम लोगों ने जाना, हमारी कंट्री की भी एक यहाँ पर जो स्टार्टअप है उसको मिला। नेवल कमांडर कॉन्फ्रेंस के बारे में समझा। नेक्स्ट हम लोगों ने जो यहाँ पर शटडाउन करने की बात की जा रही है चाइना में अमेजन के द्वारा, वो जानी हम लोगों ने बात। फर्स्ट यूनिवर्स मॉलिक्यूल स्पेस के बारे में हम लोगों ने समझा क्या क्या बातें की जा रही है। इसके अलावा संतोष ट्रॉफी के बारे में हम लोगों ने जाना। नेक्स्ट हम लोगों ने जाना इस पर्सनैलिटी के बारे में जो कि लॉन्गेस्ट सर्व करने वाली वुमेन होने वाली है स्पेस में। एक नेशनल पार्क और ये था पॉलिटिकल रिवीजन। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, पॉलिटिकल रिवीजन जाकर आप लोग कर सकते हैं। अब नजर डालते हैं आज के क्विज के ऊपर। सऊदी अरेबिया के साथ मिलकर कौन सी कंट्री सूडान की हेल्प करने वाली है ये आप लोगों को बताना है। कौन सी कंट्री के द्वारा यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्ट्रेटजी 2031 यहाँ पर डिसाइड की गई है। इंडियन एजुकेशन टेक्नोलॉजी स्टार्टअप का नाम आप लोगों को बताना है जिसको अभी यहाँ पर प्राइस दिया गया है $25,000 का। तो ये कौन सा स्टार्टअप है? तंजानिया और इजिप्ट के इसी तरीके यहाँ पर जो स्टार्टअप है उनको भी यहाँ पर प्राइस मिला है। इसी के साथ में अगर बात की जाए चाइना में कौन सी कंपनी अपना ऑपरेशन बंद करने वाली है, क्योंकि अलीबाबा और जेडी डॉट कॉम ने उसको धूल चटा दी है। साइंटिस्ट की बात की जाए तो अभी यहाँ पर इनके द्वारा एक मॉलिक्यूल डिटेक्ट किया गया है, उसका नाम आप लोगों को बताना है। फर्स्ट एवर इसको डिटेक्ट यहाँ पर किया गया है। फुटबॉल की अगर बात करें तो संतोष संतोष ट्रॉफी किसके द्वारा जीती गई है? पंजाब को हराकर लुधियाना में यहाँ पर ये फाइनल आप लोगों को देखने को मिला। इसी के साथ में इंडोनेशिया में वोल्केनो का नाम आप लोगों को बताना है जो कि काफी खतरनाक लेवल पर फटा है यहाँ पर, और आने वाले पहले भी पीछे भी पास्ट में ये हो चुकी कंडीशन। 1963 में 1100 के करीब लोग मारे गए थे, ये फिर से अब न्यूज में है। नरोरा वैली नेशनल पार्क ये कलिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो कौन से राज्य में पड़ता है ये आप लोगों को बताना है। तो कैसा रहा आज का हमारा डिस्कशन नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ में आप लोग अगर पसंद आता तो लाइक किया कीजिए, नहीं पसंद आता तो डिसलाइक करने का पूरा हक है लेक्चर को। नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए डिसलाइक क्यों किया। आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलीथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल, बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। इसी के साथ में जब भी टाइम मिले किसी को पढ़ा दीजिए, आपका तो भला होगा, सामने वाले का भी भला हो जाएगा। और एजुकेशन एक ऐसी चीज है जो कभी भी बांटने से घटती नहीं है, हमेशा बढ़ती ही बढ़ती है। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में जो कि होगा मॉर्निंग में एग्जैक्ट फोर ए एम, जिसको आप लोग अपना प्रैक्टिस के तौर पर ले सकते हैं। और कोशिश क्या कीजिए मेरे साथ पार्टिसिपेट किया कीजिए, ताकि एग्जामिनेशन हॉल में जैसा फील करते हैं ऐसे ही कंफर्टेबल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिले। तो thanks lot for listening, मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।